तो पिछले video matter और material के पार्ट वन में हम लोग पदार्थों के बारे में पढ़े और इस वीडियो यानी कि matter और material के part 2 में हम लोग types of material according to its property के बारे में padhenge, जिसमें हम लोग जानेंगे कि सारे पदार्थों का vargikaran कैसे किया जाता है। ऐसा material जिसे हम ना ही कंप्रेस कर सकते हैं ना ही स्ट्रेच कर सकते हैं, इसे हम लोग हार्ड material बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को hardness बोलते हैं। जैसे stone, wood, helmet, ball, bat, metal, gun etceteras. और कुछ material ऐसे होते हैं जिसे हम लोग आसानी से कंप्रेस कर सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, इसे हम लोग सॉफ्ट material बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को softness बोलते हैं। जैसे diaper, balloon, pad, bread, gloves etceteras. ऐसा material जो खुद से लाइट को पास होने देता है उसे हम लोग ट्रांसपेरेंट material बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को ट्रांसपेरेंसी बोलते हैं। जैसे white plastic, water, glass, air etcetera. ऐसा material जो अपने से लाइट को पार्शियली पास होने देता है उसे हम लोग ट्रांसलूसेंट material बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को ट्रांसलूसेंसी बोलते हैं। जैसे frosted glass, butter paper, yeast glass, polythene etcetera. ऐसा material जो खुद से लाइट को पास नहीं होने देता उसे हम लोग ओपेक ऑब्जेक्ट बोलते हैं, उसे अपारदर्शी बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को ओपेसिटी बोलते हैं। यानी कि ओपेक ऑब्जेक्ट से ही शैडो का निर्माण होता है, जैसे human being, gloves, furniture, wall etcetera. कुछ material ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम चख कर पता करते हैं, उसके स्वाद से पता करते हैं कि वह padarth कैसा है। जैसे मीठा यानी कि स्वीट, जैसे जलेबी होता है, पंजेंट जैसे चिली, कड़वा, सॉल्टी यानी कि नमकीन, जैसे हम लोग सब्जी खाते हैं, नमक खाते हैं, सार जैसे कि लेमन खट्टा होता है, अचार खट्टा होता है। कुछ पदार्थों को हम लोग उसकी खुशबू से पहचानते हैं, उसके सुगंध से पहचानते हैं। अगर उसकी खुशबू अच्छी होती है तो हम लोग उसे प्लीजेंट स्मेल बोलते हैं, जैसे flower, perfume, tasty food etceteras. और कुछ padarth ऐसे होते हैं जिसकी खुशबू हमें बिल्कुल पसंद नहीं आती, जिसे हम लोग दुर्गंध बोलते हैं, जैसे एक्सक्रीटेड प्रोडक्ट्स, जैसे हमारी टट्टी होती है, गार्बेज होता है, कचरा होता है, बैड ब्रीथ यानी जो हमारी बदबूदार श्वास होती है, जैसे हमारा जूते का स्मेल।
कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जिन्हें गर्म करने पर बहुत जल्द आग पकड़ लेता है, उसे हम इनफ्लेमेबल ऑब्जेक्ट बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को इनफ्लेमेबिलिटी बोलते हैं, जो बहुत जल्द आग पकड़ लेता है, जैसे perfume, nail paint, gasoline, petroleum products etceteras. और कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो इस लगे हुए आग को बुझाने में काम करते हैं, जिसे हम लोग फायर एक्सटिंग्विशर बोलते हैं, जैसे पानी, carbon dioxide, fire fighting instruments जैसे बालू, gas, carbon dioxide gas etceteras. Sublimation यानी ऊर्ध्वपातन। जब किसी ठोस पदार्थ को हम लोग गर्म करते हैं तो बिना लिक्विड बने वो गैस बन जाता है, और जब इसे ठंडा करते हैं तो बिना लिक्विड बने सॉलिड बन जाता है। इस प्रक्रिया को हम लोग सब्लिमेशन बोलते हैं, जैसे dry ice, camphor, naphthalene ball etceteras. Soluble. कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जिन्हें पानी में घुलाने पर, डिज़ोल्व करने पर वो बिल्कुल घुल जाता है, इसे हम लोग सॉल्यूट बोलते हैं और पानी को सॉल्वेंट बोलते हैं। जो मिक्सचर तैयार होता है उसे सॉल्यूशन बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को सॉल्युबिलिटी बोलते हैं, जैसे आयोडीन, शुगर, सॉल्ट एक्सेट्रास। और कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो कि किसी लिक्विड में नहीं घुलते हैं, जैसे सॉयल, ऑयल, सैंड एक्सेट्रास, ये इनसॉल्यूबल कहलाते हैं। Electrical conductivity यानी कि विद्युत चालकता। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो खुद से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं, इसे हम लोग कंडक्टर बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को कंडक्टिविटी बोलते हैं, जैसे wire, bulb, metals, human being, green plants, water etceteras. और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो खुद से इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देते, इसे हम लोग नॉन कंडक्टर या इंसुलेटर बोलते हैं, जैसे books, non metals, furniture, dry clothes, air etceteras. Thermal conductivity यानी कि ऊष्मा चालकता। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो खुद से हीट को पास होने देते हैं, उसे हम लोग कंडक्टर बोलते हैं, जैसे मेटल की सारी बनी वस्तुएं। नॉन कंडक्टर यानी कि कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो खुद से उष्मा को पास नहीं होने देते, हीट को पास नहीं होने देते, जैसे dry clothes, books, toys, woods etceteras. Ductile ऐसा मटेरियल जिसे हम लोग थिन वायर के रूप में ड्रॉ कर सकते हैं, इसे हम लोग ductile बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को डक्टिलिटी बोलते हैं, जैसे सारे metals, copper, aluminium, iron, silver, gold etceteras.
Malleable, ऐसा मटेरियल जिसे हम लोग हैमरिंग कर कर थीन सीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब पतले पतले पत्थरों में तैयार कर सकते हैं, जैसे gold, tin, copper, zinc, aluminium etceteras, और इस प्रॉपर्टी को मैलिएबिलिटी बोलते हैं। ब्रिटल मतलब ऐसा पदार्थ जिसे हैमरिंग करने पर छोटे-छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट किया जा सकता है, जैसे ग्लास, कोल, स्टोन एक्सेट्राज। दोस्तों, अभी हम लोग Matter and material का पार्ट 2 पढ़ रहे थे। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।